हेलो दोस्तों, नमस्कार। आइए स्टार्ट करते हैं 20 जुलाई की क्लास। सबसे पहले आज के वर्ड्स, पहला है कॉन्फ्लेट। कॉन्फ्लेट का पार्ट ऑफ स्पीच है वर्ब। इसका मतलब होता है मिक्स करना, या फिर आप इसे कहेंगे मर्ज करना, या फिर आप इसे कहेंगे मतलब मिलाने को बोलते हैं, तो एमलगेमेट भी कहा जा सकता है, एमलगेमेट, ठीक है। तो कॉन्फ्लेट का ये मतलब है मिलाना, मिश्रित करना। दूसरा है ग्रिस्ट। ग्रिस्ट एक नाउन है। ग्रिस्ट ऐसी चीज है जो किसी आर्ग्यूमेंट को सपोर्ट करती है, something that supports an argument. कोई ऐसी चीज जो किसी आर्ग्यूमेंट को, किसी तर्क को सपोर्ट करे, वो चीज कहलाती है ग्रिस्ट। हैपलेस है वो एडजेक्टिव है। जिन भी वर्ड्स के एंड में फुल या लेस लगा रहता है वो क्या होते हैं, एडजेक्टिव्स। तो ये सफिक्स है लेस, ये बताएगा कि एडजेक्टिव है। इसका मतलब होता है अनलक्की, या फिर आप इसे कहेंगे अनफॉर्चुनेट। अनलकी कह सकते हो, अनफॉर्चुनेट कह सकते हो, अभागा कह सकते हो, दुर्भाग्यशाली कह सकते हो। फिर है राउंड अप। राउंड अप एक फ्रेजल वर्ब है। इसका मतलब है to arrest a large number of, arrest a large number of people, बहुत बड़ी संख्या में लोगों को गिरफ्तार करना, इसे क्या कहा जाएगा, राउंड अप। ठीक है, बहुत बड़ी संख्या में लोगों को गिरफ्तार करना। टेक अवे एक नाउन है, इसका मतलब आप जिस्ट कह दीजिए, समरी, कोई भी पॉइंट कह दीजिए, कोई भी विचार कह दीजिए, मतलब किसी चीज़ से आपने क्या सीखा, कोई चीज़ से आप क्या चीज़, अ, एक सार निकाल रहे हैं, उसे कहा जाता है क्या, टेक अवे। जैसे आज की क्लास है, उसका टेक अवे क्या होगा वो एंड ऑफ द क्लास आपको समझ में आ जाएगा। अपेंड है, ये वर्ब है, इसका मतलब होता है अफेक्ट या अपसेट ड्रेस्टिकली, मतलब प्रभावित करना, आ, बुरी तरह प्रभावित करना कह सकते हो, किसी को अपसेट करना कह सकते हो ड्रेस्टिकली। मैसेकर है वो नाउन है, इसका मतलब होता है मास स्लोटर। मैसेकर का मतलब क्या है, मास स्लोटर, मीन्स बहुत बड़ी संख्या में जनसमूह की हत्या कर देने के जो प्रोसेस है उसे कहते हैं क्या, मैसेकर। तो ये सामूहिक हत्या है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट ले लिया है तो अब देखिए स्टार्ट करते हैं आज का एडिटोरियल, अ stinging indictment. ठीक है, दो शब्द हैं, एक है indictment, एक है stinging. Stinging का मतलब नोट, अ, नोट करिए, लिखो स्ट्रॉन्ग या थरो। कोई चीज बहुत ही ज्यादा मजबूत है उसे कहते हैं stinging. Indictment जो शब्द है इसका मतलब होता है चार्ज।
ठीक है, indictment का मतलब है चार्ज, आरोप, और stinging का मतलब है स्ट्रॉन्ग, ए है डिटर्मिनर, stinging है एडजेक्टिव, indictment है नाउन। जिन वर्ड्स के एंड में एम ई एन टी आता है वैसे भी नाउन हो सकते हैं, जैसे कमेंसमेंट होता है, कमिटमेंट होता है, वैसे indictment है। तो एक बहुत ही, अ, स्ट्रॉन्ग एक आरोप है। क्या आरोप है देखिए, the acquittal. Acquittal का मतलब होता है किसी को दोषमुक्त करने की प्रोसेस, किसी को दोषमुक्त करने की क्रिया। कल के सेशन में भी ये था वर्ड। तो जो एक्विटल है 121 ट्राइबल्स का, 121 आदिवासियों का जो दोष मुक्ति है, जिनको आरोप मुक्त कर दिया गया है, किसके द्वारा? इस कोर्ट के द्वारा, एनआईए कोर्ट के द्वारा। हु, अब ये हु आ रहा है इन ट्राइबल्स के लिए। ये कौन लोग थे? ये रॉन्गफुली रेस्पॉन्सिबल होल्ड किए गए थे। ये वो लोग थे जिनको गलत तरीके से जिम्मेदार ठहराया गया था। किसके लिए? For the deaths of 25 central reserve police force, CRPF के 25 जो जवान थे उनकी हत्या का दोषी ठहराया गया था। किसमें? In a Maoist led ambush in Burkapal, Sukma district, Chhattisgarh in 2017। 2017 में छत्तीसगढ़ का सुकमा जिला है, वहाँ पे ये क्षेत्र है, यहाँ पे एक माओइस्ट के नेतृत्व में, माओवादियों के नेतृत्व में एक एम्बुश हुआ था। एम्बुश का मतलब होता है सरप्राइज अटैक, घात लगाकर आक्रमण करना, इसे कहा जाता है क्या? एम्बुश। उसमें 25 सीआरपीएफ के जवान मारे गए थे, इनको लगा दोषी ठहरा दिया कि इनके, इनके कारण वो मरे थे। ठीक है, would have come as a huge relief for them. अब ये एक्विटल है, इसकी वर्ब है वुड हैव कम। ये अब ये वुड हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हो तो ये इमेजिनेशन है, ये हाइपोथेटिकल कंडीशन है। आप एक कल्पना करते हो कि ये जो है वो एक बड़ा रिलीफ का विषय रहा होगा उनके लिए, किनके लिए? ट्राइबल्स के लिए। ठीक है, ह्यूज बहुत ज़्यादा, रिलीफ मतलब राहत, तो ये बहुत बड़ी राहत की बात रही होगी ट्राइबल्स के लिए। फिर समझिए, 121 जो ट्राइबल्स हैं, 121 ट्राइबल्स की जो एक्विटल है, एक्विटल नाउन है, the determiner है इसलिए, ठीक है। तो 121 जो आदिवासी हैं उनका जो दोष मुक्ति है किसके द्वारा? एनआईए कोर्ट के द्वारा। अब ये कौन थे ट्राइबल्स? Who are tribals के लिए? वो ट्राइबल्स थे जो रॉन्गफुली रेस्पॉन्सिबल होल्ड किए गए थे, गलत तरीके से जिम्मेदार इनको ठहराया गया था। किसके लिए? 25 सीआरपीएफ के जवानों की हत्या के लिए। और ये हत्या हुई किसमें थी? ये माओवादियों के नेतृत्व में जो एक घात लगा के आक्रमण किया गया था, सरप्राइज अटैक किया गया था इस जगह पे 2017 में, उसमें हुई थी। एक्विटल की वह वुड have come है, तो ये जो एक्विटल हुआ है ये बहुत बड़ी राहत की बात रही होगी उनके लिए, ट्राइबल्स के लिए। सब्जेक्ट एक्विटल है तो वर्ब ये है, सब्जेक्ट who तो रिलेटिव प्रोनाउन है, ट्राइबल्स के लिए है, इसकी वर्ब वर है। रॉन्गफुली एडवर्ब है, वर के साथ थर्ड फॉर्म दे रखी है, हेल्ड होल्ड हेल्ड हेल्ड होता है। ठीक है, आगे देखिए, the tribals were held under the draconian unlawful activities. Draconian जो शब्द है इसका मतलब होता है सख्त। इसे आप स्ट्रिक्ट कह सकते हैं, इसे आप स्ट्रिंजेंट कह सकते हैं, इसे आप हार्श कह सकते हैं, कठोर या सख्त इसके लिए यूज करते हैं ड्रैकोनियन शब्द का, ठीक है। तो ट्राइबल्स को होल्ड किया गया, होल्ड मतलब गिरफ्तार रखा गया, गिरफ्त में रखा गया, किसके तहत? एक बहुत ही कठोर कानून है, यूएपीए इसको बोलते हैं, इस कानून के तहत। एंड the fact, और ये फैक्ट जो है that the court held that, court ने ये पाया कि, अब की बार होल्ड का मतलब पाना है या निर्णय देना है, कोर्ट ने निर्णय दिया कि देयर वाज लिटिल एविडेंस, कि कोई सबूत नहीं था। लिटिल या फ्यू से पहले कोई भी अगर आप आर्टिकल नहीं लगाते हो, कोई डिटर्मिनर नहीं लगाते हो, तो इसका मतलब है कि वो नो का मीनिंग देगा, तो यहाँ पे नो है। अच्छा, एविडेंस जो है वो अनकाउंटेबल नाउन है, एविडेंस का प्लूरल नहीं बनता है, इसी कारण से यहाँ पे लिटिल आया है। अगर ये काउंटेबल होता, अगर आप इसको गिन पाते तो फिर ये लिटिल नहीं आता, यहाँ पे क्या आता, फ्यू का प्रयोग होता है ना। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे काउंट नहीं कर सकते इसको आप, इस कारण से लिटिल का प्रयोग हुआ है, एविडेंसेस नहीं होता, ठीक है। देयर से स्टार्ट है, ये तो कंजंक्शन हो गया, देयर से स्टार्ट हुआ तो इन्वर्जन लग गया, पहले क्रिया आ रही है, उसके बाद सब्जेक्ट आ रहा है, ठीक है। तो इसमें ये बताया कोर्ट ने कि कोई सबूत नहीं था किस बात का, that the tribals had an associations, की जो ये आदिवासी लोग हैं इनका कोई भी कनेक्शन था किससे, प्रोस्क्राइब्ड माओइस्ट से। प्रोस्क्राइब्ड का मतलब होता है बैंड, जो प्रतिबंधित है। प्रोस्क्राइब्ड का मतलब है बैंड, जिन पे प्रतिबंध लगा हुआ है। तो जो प्रतिबंधित माओवादी है उनसे कोई कनेक्शन नहीं था, ठीक है। शुड बी ए पॉइंटर, तो ये जो चीज़ है ना, ये एक संकेतक होनी चाहिए। संकेत किस तरफ, कि अटर फेलियर है, अटर का मतलब शीयर, टोटल, पूरे तरीके से, शीयर या टोटल, कि पूरी तरीके से ये फेलियर है किसका, द लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, उन एजेंसीज का जो कि कानून लगाती हैं, कानून बनाती हैं, in their response to the massacre, किसके प्रत्युत्तर में, मैसेकर जो हुआ है, जनसमूह की जो हत्या हुई है, 25 जो सीआरपीएफ के जवान मारे गए थे, उनके बाद में लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज आगे आई, लेकिन वो पूरी तरीके से असफल रही। फिर समझना, ट्राइबल्स की वर्ब है वर हेल्ड, और ये पैसिव वॉइस है बी के साथ थर्ड फॉर्म। ट्राइबल्स को गिरफ्तार किया गया या गिरफ्त में रखा गया किसके तहत, एक सख्त कानून है यूएपीए, इसके तहत। एक्ट की जब बात आप करोगे तो द लगेगा, तो ये एक्ट के लिए द आ रहा है, ठीक है। और ये जो फैक्ट है, क्या फैक्ट है कि कोर्ट ने, कोर्ट की वर्ब हेल्ड है, होल्ड की सेकंड फॉर्म है, कि कोई भी सबूत नहीं था। कोर्ट ने ये बताया, कोर्ट का निर्णय ये था कि कोई भी सबूत नहीं मिला, लिटिल एविडेंस की वर्ब है वॉज है, लिटिल यहाँ पे डिटर्मिनर है, एविडेंस यहाँ पे नाउन है। That the tribals had an association, किसका सबूत कि ट्राइबल्स का कोई भी कनेक्शन नहीं था, ट्राइबल्स की वर्ब हेड है, किसके साथ, प्रोस्क्राइब्ड माओइस्ट के साथ।
कि जो प्रतिबंधित माओवादी हैं उनके साथ। अब ये भी सब्जेक्ट है यहाँ पे, इस फैक्ट का वर्ब जो है वो ये है। तो ये जो है शुड का देखो दो तरीके से यूज होता है। एक तो शुड का प्रयोग होता है सजेशन के लिए, मैं लिख देता हूँ, शुड दो तरीके से यूज किया जाता है। या तो शुड का प्रयोग आप करेंगे सजेशन के लिए, सुझाव के लिए, और या फिर शुड है वो काम आता है स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी के लिए, बहुत ही मजबूत संभावना है उसके लिए। तो दो फंक्शन है यहाँ पे, मजबूत संभावना है, ठीक है। तो निश्चित रूप से ये जो चीज़ हुई है ना, ये फैक्ट जो सामने आया है वो एक संकेत दे रहा है कि पूरी तरीके से असफल रही है लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी इस मैसेकर के रेस्पॉन्स में, ठीक। While justice has definitely been done to the innocent villagers, अब वाइल जो है वो कंजंक्शन होता है, ये काम करेगा दो का, दो या ऑल दो का जो फंक्शन है वही फंक्शन इसका है। यद्यपि दो क्लोज हैं, दोनों क्लोज एक दूसरे के विपरीत बातें करेंगे, तो यद्यपि जस्टिस जो है वो निश्चित रूप से किया गया है इनोसेंट विलेजर्स के लिए, ठीक है, जो भोले भाले गाँव वाले हैं उसके लिए यहाँ पे जस्टिस तो हुआ है, उनके प्रति न्याय तो हुआ है। देयर प्रोलोंग्ड इनकार्सरेशन, इनकार्सरेशन का मतलब होता है अरेस्ट, प्रोलोंग्ड का मतलब होता है बहुत ही लंबे समय तक, ठीक है, लेकिन उनका बहुत लंबे समय तक जो गिरफ्तारी चली है, there possessive adjective है, प्रोलोंग्ड एडजेक्टिव है, और इनकार्सरेशन जो शब्द है ये नाउन है। उनकी बहुत लंबे समय तक जो गिरफ्तारी चली है, वुड have clearly appended, उसने निश्चित स्पष्ट रूप से अपेंड किया होगा। अपेंड का मतलब हो गया कि, अ, प्रभावित किया है बुरी तरीके से, और वुड have के साथ थर्ड फॉर्म है, इसका मतलब ये एक इमेजिनेशन है कि ऐसा एक अनुमान लगा रहे हैं आप। क्लियरली एडवर्ब है, देयर लाइव्स उनके जीवन को, and those of their dependents और उन लोगों के जीवन को जो उनके ऊपर निर्भर थे, उनके डिपेंडेंट्स थे। फिर समझिए, यद्यपि जो ये न्याय मिला है उनको कि उनको रिहा कर दिया गया है, ये निश्चित रूप से इनोसेंट विलेजर्स के लिए न्याय की बात तो कर ही कर दी गई है, लेकिन वो काफ़ी लंबे समय तक गिरफ्तार रहे, वो कैद में रहे, तो उन्होंने इस चीज़ ने, ये इनकार्सरेशन ने उनके जीवन को प्रभावित किया होगा और उन लोगों के जीवन प्रभावित किया होगा। दोज यहाँ पे लाइव्स के लिए आ रहा है, डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है, उनके डिपेंडेंट्स के जीवन को प्रभावित किया होगा। The tribals who had been arrested, तो वो आदिवासी जिनको कि गिरफ्तार किया गया था, एंड केप्ट इन जेल, और जिनको जेल में रखा गया था। अब ये आपका पैसिव का स्ट्रक्चर है बीन के साथ में थर्ड फॉर्म, और यहाँ बीन लगाने की, रिपीट करने की आवश्यकता नहीं है, हालाँकि ये भी हैड बीन केप्ट ही है, लेकिन रिपीट करने की जरूरत नहीं क्योंकि सेम ही चीज़ें आनी है, ठीक है। तो ट्राइबल्स, कौन से ट्राइबल जिनको गिरफ्तार किया गया, जिनको जेल में रखा गया पाँच साल तक, अब ट्राइबल्स की वर्ब है हैड बीन डिनाइड, उनको जमानत से इनकार कर दिया गया, उनको जमानत नहीं दी गई, ठीक है। इन द पास्ट, भूतकाल में, बाय द एनआईए कोर्ट, किसके द्वारा, एनआईए कोर्ट के द्वारा और छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के द्वारा, समझ गए। सब्जेक्ट है ये हु रिलेटिव प्रोनाउन आ रहा है ट्राइबल्स के लिए, वर्ब है हैड बीन अरेस्टेड और केप्ट, फिर ट्राइबल्स की वर्ब है हैड बीन डिनाइड, ये सब पैसिव वॉइस के अंदर है, ठीक है। आगे कह रहा है क्लियरली, स्पष्ट रूप से, एडवर्ब है, एडवर्ब किसी सेंटेंस की विशेषता बता सकता है, इसलिए सेंटेंस के शुरू में लग रहा है। तो clearly in what seems to be a dubious trend, what does dubious mean?
Dubious का मतलब होता है सस्पेक्टेड। क्या मतलब होता है ड्यूबियस का? सस्पेक्टेड, संदेहास्पद को बोलते हैं क्या? ड्यूबियस। तो स्पष्ट रूप से क्या वो चीज है जो प्रतीत हो रही है to be a dubious trend, एक संदिग्ध या एक डाउटफुल एक ट्रेंड जो चल रहा है इन सच केसेज, इन केसेज में, इन कॉन्फ्लिक्ट रिडन छत्तीसगढ़। रिडन जो शब्द है ये एक एडजेक्टिव होता है, पहले तो पार्ट ऑफ स्पीच समझ लें इसका। ये एडजेक्टिव होता है, इसका मतलब होता है फुल ऑफ, पूरे तरीके से भरा हुआ, किसी चीज से परिपूर्ण कह सकते हो। तो बहुत ही स्पष्ट बात है कि जो चीज, व्हाट की वर्ब सीम्स है, जो चीज यहाँ पे एक ड्यूबियस ट्रेंड नजर आती है, एक ऐसी प्रवृत्ति नजर आती है जो संदेहास्पद है, संदिग्ध है, ऐसे केसेज में। सच के बारे में बता दूं आपको कि प्लूरल नाउन अगर दे रखा है तो हम सच का प्रयोग करते हैं इससे पहले, लेकिन अगर सिंगुलर नाउन दे रखा है और उससे पहले सच लगा रहे हो तो फिर इससे पहले ए या एन भी लग जाता है, यहां ए या एन लग जाता है, ये दोनों में याद रखिएगा। तो स्पष्ट रूप से जो चीज यहां पर ड्यूबियस ट्रेंड नजर आती है ऐसे केसेस में, कहां पर? छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ के बारे में क्या कहा गया है? कॉन्फ्लिक्ट रिडन है, यहां पर संघर्ष चलता ही रहता है। एंड बियॉन्ड, और उससे भी परे, छत्तीसगढ़ और उससे भी परे। द इम्पोजिशन, इम्पोजिशन है इम्पोज करने का प्रोसेस, इम्पोज होता है थोपना। तो जो ये ड्रैकोनियन यूएपीए है, एक सख्त कानून है, कठोर कानून है यूएपीए, अनलॉफुल एक्टिविटीज का ये जो कानून है, प्रिवेंशन एक्ट है, तो इसका जो इम्पोजिशन है, इसको थोपने की जो प्रोसेस है विदाउट सफिशिएंट प्रूफ, बिना कोई पर्याप्त सबूत के, has resulted in this situation, उसका परिणाम निकला है, ये सिचुएशन आई है, उसका परिणाम है कि ये सिचुएशन निकल कर आई है। रिजल्ट के साथ में, अ, प्रिपरेशन जो है वो इन लगता है। रिजल्ट इन का मतलब होता है परिणित होना, ऐसा परिणाम निकलना, ठीक है। व्हाट की वर्ब सीम्स है, द इम्पोजिशन की वर्ब है वो हैज रिजल्टेड है, रिजल्ट के साथ में इन लगेगा। ड्रैकोनियन का सख्त होता है। एक बार रिपीट कर देता हूं कि जो चीज यहां पे प्रतीत हो रही है कि ड्यूबियस ट्रेंड है, ड्यूबियस एडजेक्टिव है, क्योंकि जिन वर्ड्स के एंड में ओ यू एस होता है वो एडजेक्टिव्स होते हैं, ट्रेंड की विशेषता बता रहा है, ट्रेंड नाउन है। तो जो चीज प्रतीत हो रही है कि एक संदिग्ध या संदेहास्पद रुझान है या प्रवृत्ति है, ऐसे केसेस में कहां पर कॉन्फ्लिक्ट रिडन छत्तीसगढ़ और उससे परे, छत्तीसगढ़ राज्य जो कि काफी लड़ाई से भरा है, संघर्षों से भरा है और उससे परे, तो जो इम्पोजिशन हुआ है इस यूएपीए जैसे कठोर कानून का बिना सफिशिएंट प्रूफ के, उसके कारण ऐसी स्थिति उत्पन्न हुई है। आगे देखिए, a defence lawyer also claimed, एक डिफेंस लॉयर है उन्होंने भी क्लेम किया। ऑल्सो जो है वो मैन वर्ब से पहले आता है, ऑल्सो का प्रयोग मैन वर्ब से पहले करते हैं, ऑल्सो एडवर्ब है, ठीक है। तो कह रहा है कि भाई ए डिफेंस लॉयर जो है उन्होंने भी दावा किया है that the police investigation was poorly done, कि पुलिस जांच पड़ताल जो हुई थी वो बड़े ही घटिया तरीके से की गई थी। पुअरली यहाँ पे एडवर्ब है।
डिफेंस लॉयर की वर्ब क्लेम्ड है, पुलिस की वर्ब, पुलिस इन्वेस्टिगेशन की वर्ब है वो वॉज डन है, पुअरली एडवर्ब है। तो डिफेंस लॉयर ने भी दावा किया कि पुलिस इन्वेस्टिगेशन बहुत घटिया तरीके से की गई। With the injured central reserve police force commandos not being made witnesses. इसमें क्या हुआ, जो घायल थे कौन, सीआरपीएफ के कमांडोज, उनको क्या नहीं किया गया, उनको विटनेस नहीं बनाया गया। ठीक है, देखो कमांडो जो है ना, कमांडो इसका प्लूरल बनाया गया है यहाँ पे कमांडोज। ठीक है, तो क्या कह रहा है कि भाई डिफेंस लॉयर ने भी दावा किया कि पुलिस इन्वेस्टिगेशन बड़े घटिया तरीके से की गई। कैसे घटिया तरीके से? क्योंकि सीआरपीएफ के जो कमांडोज हैं उनको नहीं बनाया गया विटनेस इसमें। ठीक है, उनसे पूछ लेते हैं किसने हमला किया। Before the tribal people were arrested, किससे पहले? ट्राइबल लोगों को गिरफ्तार करने से पहले। ट्राइबल पीपल की वर्ब है, वर अरेस्टेड है, पैसिव है। लैंडिंग क्रीडेंस, तो लैंड क्रीडेंस का मतलब होता है ये प्रतीत करवाना या फिर ये, अ, महसूस करवाना कि भाई हाँ ये बात सच है, उस, <coughs> उस चीज़ को बोलते हैं लैंड क्रीडेंस। ठीक है, लैंड क्रीडेंस एक फ्रेज है, इसका मतलब है किसी चीज़ को और अधिक ऐसे महसूस करवाना कि हाँ ये बात बिल्कुल यथार्थ है, बिल्कुल रियल है, उसके लैंड क्रीडेंस बोलते हैं। तो इसने इस फैक्ट को क्या कर दिया, बिल्कुल रियल साबित कर दिया that the apprehended people, apprehended का मतलब यहां पे अरेस्टेड है, गिरफ्तार, एप्रहेंड से बना है, एडजेक्टिव बन रहा है फिलहाल पास्ट पार्टिसिपल, क्योंकि जब नाउन दे रखा है पीपल उससे पहले लगा रखा है ये एडजेक्टिव, ये पास्ट पार्टिसिपल है, समझ रहे हो। तो यहां पे एप्रहेंडेड का मतलब है arrested. Had been made scapegoats, scapegoat का मतलब बलि का बकरा है, बलि का बकरा का मतलब है कि गलती किसी और ने की और उसकी सजा किसी और को भुगतनी पड़ रही है, वो स्कैपगोट है। तो कह रहा है ट्राइबल पीपल को गिरफ्तार करने से पहले सीआरपीएफ के जवान जो घायल हुए थे उनको, अ, विटनेस नहीं बनाया गया। और इससे क्या है, इस बात से इस फैक्ट को एक क्या कह सकते हो सपोर्ट मिलता है, ये फैक्ट और रियल बन जाता है कि जो गिरफ्तार लोग थे उनको क्या किया गया, बलि का बकरा बनाया गया। पैसिव वॉइस है, बीन के साथ में थर्ड फॉर्म है। As a take away from the outcome of this case, outcome का मतलब रिजल्ट होता है, ठीक है। टेक अवे का मतलब बताया कि सार मान लीजिए कि आप इस केस से क्या निकाल कर लेकर जाते हो, ठीक है। तो एक टेक अवे के रूप में कि इस केस का जो परिणाम निकला है उससे हमें एक सारांश समझ में आता है। The state must ponder, क्या कि जो सरकार है, स्टेट का सरकार, मस्ट जरूर से जरूर करना चाहिए ऐसा, मस्ट है वो ऑब्लिगेटरी है, मस्ट एक मॉडल है जो आपको बताता है कि भाई ये मजबूरी है आपकी, ये जबरदस्ती है, करना ही पड़ेगा। पॉन्डर का मतलब सोचना विचारना होता है, थिंक ओवर होता है। एज टू का मतलब होता है रिलेटेड टू, किसी चीज के संबंध में, ठीक है। तो सरकार को जरूर से जरूर सोचना पड़ेगा, किस संबंध में सोचना पड़ेगा, whether this strategy of rounding up, कि ये जो आपकी स्ट्रेटेजी है राउंड अप करने की, राउंड अप मतलब लोगों को गिरफ्तार करने की, सस्पेक्ट्स जो भी जिन पर संदेह है उनको गिरफ्तार करने की, अमंग द हेल्पलेस ट्राइबल्स, और किन लोगों को गिरफ्तार किया है, उन अभागे, उन दुर्भाग्यशाली आदिवासियों को गिरफ्तार किया, in the name of swift action, किसके नाम पर, कि तीव्र कार्यवाही के नाम पर, फॉलोइंग ए मिलिट्री सेटबैक, किसके बाद, एक मिलिट्री सेटबैक के बाद। सेटबैक का मतलब पराजय भी होती है, सेटबैक का मतलब रुकावट या बाधा भी होती है। तो एक सैन्य सेटबैक के बाद does any good to law enforcement, तो ये तो कुछ भी ऐसा करेगा नहीं लॉ एनफोर्समेंट के लिए। फिर समझना, एक टेक अवे क्या है, आप इससे क्या सीख ले सकते हो। सीख ये है इस केस के परिणाम से कि सरकार को जरूर से सोचना चाहिए कि क्या जो आपकी स्ट्रेटजी है कि आप संदिग्धों को गिरफ्तार कर लेते हो, और वो भी एक अभागे आदिवासियों में से, किस नाम पर, स्विफ्ट एक्शन के नाम पर, किसके बाद में, मिलिट्री सेटबैक के बाद में, ठीक है, ये तो मिलिट्री सेटबैक ही रहा ना कि मिलिट्री ने कुछ यहाँ पे मतलब कहें कि भाई सैन्य असफलता का एक रिजल्ट है ये। तो ये जो है, अगर आप ये टेक अवे लेते हो कि यहाँ पे सरकार जो है एक्शन मोड में आएगी, तो ये कुछ अच्छा कर सकती है किसके लिए, लॉ एनफोर्समेंट के लिए, जो भी कानून हम लागू करते हैं उसके लिए। सब्जेक्ट वर्ब की बात करें, द स्टेट सब्जेक्ट है, मस्ट पॉन्डर इसकी वर्ब है, एज टू है वो एक फ्रेज है, दिस स्ट्रेटेजी सब्जेक्ट है, वर्ब जो है इसकी वो कौन सी है, डज, ठीक है। बाकी पॉन्डर का मतलब सोचना विचारना है, एज टू का रिलेटेड टू है, टेक अवे का मतलब कोई सीख है, आइडिया है, पॉइंट है, समरी है, जिस्ट है, ये कह सकते हो। बाकी कुछ इसमें विशेष नहीं है। द क्लियरेस्ट वे, जो सबसे स्पष्ट रास्ता है किसका, to defeat the Maoist insurgency, Maoist का माओवादी, इंसर्जेंसी विद्रोह, रिवोल्ट, इंसर्जेंसी का रिबेल कह सकते हो, रिवोल्ट कह सकते हो, विद्रोह कह सकते हो। तो माओवादी विद्रोह का हराने का सबसे स्पष्ट तरीका क्या है, या फिर एनी पॉलिटिकल मूवमेंट, कोई भी राजनीतिक आंदोलन जिसके अंदर हिंसा हो, जो आधारित हो हिंसा पर, और motivated by disenchantment with the state, और किससे अभिप्रेरित हो, अभिप्रेरित हो डिसएंचेंटमेंट से, डिसएंचेंटमेंट मतलब मोह भंग को बोलते हैं, विद द स्टेट सरकार के साथ, सरकार के साथ मोह भंग हो गया, उससे प्रेरित है या वायलेंस से आधारित है, तो जो सबसे स्पष्ट तरीका है माओइस्ट इंसर्जेंसी को डिफीट करने का वो क्या है, वो वे की वर्ब है इज, वो है अपहोल्ड करें आप, अपहोल्ड का मतलब होता है सपोर्ट करना। तो सबसे अच्छा तरीका यह है कि रूल ऑफ लॉ, जो विधि का कानून है उसका सपोर्ट करें, एंड टू विन सपोर्ट, और समर्थन हासिल करें, किसमें, उन लोगों, उन लोगों का समर्थन हासिल करें who the insurgents claim to be fighting for, जिनके बारे में जो विद्रोह कर रहे हैं लोग वो कहते हैं कि हम उन लोगों के लिए लड़ रहे हैं, तो उन लोगों की सहानुभूति बटोरो, उन लोगों का सपोर्ट हासिल करो, तब आप इस चीज़ को कंट्रोल कर सकते हो।
क्लियरेस्ट वे की वर्ब है वो इज है, ठीक है। इंसर्जेंट्स की वर्ब है वो क्लेम है। तो सबसे स्पष्ट तरीका माओइस्ट इंसर्जेंसी को डिफीट करने का वो तरीका ये है, सीधा यहां आ जाइए। तरीका है कि आप रूल ऑफ लॉ, विधि के कानून को अपहोल्ड करें और सपोर्ट को हासिल करें। किसका? उन लोगों का सपोर्ट जो कि इंसर्जेंट्स दावा करते हैं कि जिनके लिए वो लड़ रहे हैं, उन लोगों का सपोर्ट, ठीक है। बीच में ये डैश लगा के बताया कि या फिर कोई पॉलिटिकल मूवमेंट, चाहे वो माओवादी इंसर्जेंसी की बात हो या कई बार राजनीतिक कोई आंदोलन होता है जो कि हिंसा पर आधारित होता है या फिर प्रेरित होता है कि सरकार के प्रति रोष है, गुस्सा है, लोगों का मोहभंग हो चुका है, उससे प्रेरित होता है, तो उसका भी डिफीट करने का तरीका यही है। आगे देखिए, विदाउट पॉपुलर सपोर्ट, बगैर लोगों के सपोर्ट के। पॉपुलर का मतलब है लोग, जनमानस कह सकते हो। बिना लोगों के सपोर्ट के इंसर्जेंसी, जो भी विद्रोह हैं, आर बाउंड टू फेल, वो मतलब असफल ही रहेंगी, ठीक है। बाउंड टू मतलब सर्टेन है, निश्चित है। बाउंड टू का मतलब ये बात तो होकर रहेगी, ये निश्चित है, कोई रोक ही नहीं सकता, ये इसका मतलब है, ठीक है ना। तो कह रहा है कि बिना पॉपुलर सपोर्ट के, बगैर अगर आप लोगों के सपोर्ट के, लोगों का सपोर्ट अगर आपके पास नहीं है, तो फिर मान के चलिए कि इंसर्जेंसी को तो असफल होना ही है। विशेष करके बात कर रहे हैं माओइस्ट मूवमेंट की, माओइस्ट आंदोलन की, माओवादियों के आंदोलन की। That is underpinned, underpinned का मतलब होता है सपोर्टेड, सपोर्टेड, ठीक है। तो ये जो माओवादी आंदोलन है वो यहां सपोर्टेड है किस चीज पर? On winning over those in disenchanted. मतलब ये माओवादी आंदोलन का जन्म क्यों हुआ? क्योंकि इसने क्या किया है, जो भी डिसएंचेंटेड लोग हैं भारतीय सरकार के साथ, जिनका मोह भंग हो रखा है, जिनका भारत सरकार के प्रति गुस्सा है, उन पर इन्होंने क्या कर रखा है, उनको जीत रखा है, उनके दिल जीत रखे हैं, उनका सपोर्ट इनको हासिल है। इंसर्जेंसीज की वर्ब are है, बाउंड है वो बाइंड की थर्ड फॉर्म है, बाइंड होती है फर्स्ट फॉर्म, फिर सेकेंड फॉर्म करेंगे तो बाउंड, और थर्ड फॉर्म करेंगे तो वो भी बाउंड। तो बाइंड बाउंड बाउंड इस तरह बनता है, ठीक है। दैट है ये माओइस्ट मूवमेंट के लिए है, वर्ब है इसकी इज अंडरपिंड, समझ गए। Beyond harping on, harp on का मतलब होता है एक ही राग अलापते रहना, एक ही बात करते रहना, और ऐसी बात जो अब एक ही बात करोगे तो इसका मतलब बोरिंग भी हो जाएगी अल्टीमेटली, तो अल्टीमेटली बोर भी हो जाती है। बियॉन्ड प्रेपोजिशन है, इसलिए आगे वाली जो वर्ब है वो आईएनजी फॉर्म में आ रही है। तो कह रहा है कि उन फैक्टर्स को हार्प ऑन करने के परे, केवल आप एक ही फैक्टर गिनाते रहते हो बार बार में, उनके परे, जैसे कि फैक्टर्स कौन से, जो आप गरीबी को लेकर बात करते हो, लाइवलीहुड्स आजीविका को लेकर बात करते हो संकट में, क्राइसिस में, एंड इकोनॉमिक इनइक्वालिटी और आर्थिक असमानता की बात करते हो, उससे परे ठीक है, तो कह रहा है कि भाई बार बार में एक ही राग अलापते रहना, उन्हीं फैक्टर्स की बात करना जो संबंधित है, रिलेटेड में टू लगता है, जो संबंधित है गरीबी से या संकट में आजीविका से या आर्थिक असमानता से, इन सब के परे जो माओवादी हैं वो यूज करते हैं टैक्टिकल वायलेंस। मतलब ये तो यूज करते ही हैं, वो राग अलापते हैं कि गरीबी है, आर्थिक असमानता है और, अ, लाइवलीहुड्स का संकट है, ठीक है। तो लाइवलीहुड्स इन क्राइसिस मतलब लाइवलीहुड्स जो है वो संकट में है, ठीक है। इन सब के परे माओवादी जो हैं वो टैक्टिकल वायलेंस अपनाते हैं, मतलब हिंसा अपनाते हैं और हिंसा भी टैक्टिकल मतलब पूरी रणनीति बना के हिंसा करते हैं। That invites state repression. अब इससे क्या होता है, इस हिंसा के कारण क्या होता है, सरकार यहाँ पे दमन करती है। रिप्रेशन का मतलब अत्याचार, रिप्रेशन का मतलब दमन, रिप्रेशन का मतलब ऑपरेशन। तो ये जो हिंसा है वो इनवाइट करती है सरकार के द्वारा अत्याचार फिर इन पर होता है, सरकार इनको दमन करती है, इनको दबाती है। And serves their purpose of questioning, और फिर उनका जो पर्पज है कि वो, अ, एक मतलब क्वेश्चन करते रहते हैं, इनका एक प्रश्न रहता है क्या legitimacy of the Indian state की भारत सरकार की वैधता, भारत लेजिटिमेसी कि भाई वो चीज़ वैलिड है क्या, वो चीज़ सही है क्या, ये जो प्रश्नवाचक चिन्ह लगाते हैं वो चीज़ सही ठहरा, ठहराई जाती है, वो चीज़ सही हो जाती है। ये कहते हैं देखो हमारे पे अत्याचार कर रहे हैं, हालाँकि गलती इनकी है, इस कारण से ऐसा होता है, लेकिन लास्ट में एक क्वेश्चन मार्क छोड़ देते हैं। By type casting, type cast का मतलब होता है बार बार में एक ही रोल देना, ठीक है। किसी एक्टर को आप किसी मूवी में रोल दे रहे हो और बार बार में एक तरह का रोल, कॉमेडियन का रोल ही ऑफर कर रहे हो बार बार में, है ना, तो उसको टाइप कास्ट बोलते हैं। बाई प्रेपोजिशन है तो आगे I N G लग गया। तो टाइप कास्ट करके ट्राइबल पीपल को, जो भी आदिवासी लोग हैं उनको टाइप कास्ट करके conflating dissidence and disaffection, conflating mix करके क्या चीज, डिसिडेंस का मतलब असहमति होता है, डिसिडेंस का मतलब होता है डिसएग्रीमेंट, असहमति। डिसअफेक्शन का मतलब, अफेक्शन का मतलब होता है स्नेह, डिसअफेक्शन का मतलब स्नेह भंग हो गया, प्रेम भंग हो गया, मोह भंग हो गया, उसको बोलते हैं डिसएंचेंटमेंट कह सकते हैं। विद इंसर्जेंसी, इंसर्जेंसी विद्रोह को बोलते हैं, ठीक है। तो ट्राइबल पीपल को टाइप कास्ट करके, ठीक है, आदिवासी लोगों को एक प्रकार का ही रोल देकर क्या करते हुए, कॉन्फ्लेट करते हुए, dissidence and disaffection with insurgency, insurgency के साथ जो भी डिसअफेक्शन है, डिसिडेंस है, उनको मिक्स करके, and taking that dubious route of mass incarceration, और ड्यूबियस रूट एक संदिग्ध रास्ता अपनाकर क्या कि आप जन समूहों को गिरफ्तार कर लेंगे, इनकारसरेशन का गिरफ्तारी है। Following any setback to the security forces, किसके बाद, फॉलोइंग मतलब आफ्टर, किसके बाद, कोई भी हिंड्रेंस है, कोई भी रुकावट है, किसके सामने, सिक्योरिटी फोर्सेज के सामने, उसके बाद अगर आप ऐसा करते हैं, समझना।
आप आदिवासी लोगों को दोषी ठहराते हो, एक ही रोल आप उनको दे रहे हो कि आप दोषी हो। दूसरा क्या कर रहे हो, असहमति और डिसअफेक्शन को इंसर्जेंसी के साथ मिक्स कर रहे हो। तीसरा काम क्या कर रहे हो, एक संदिग्ध रास्ता अपना रहे हो जन सामूहिक को, अ, गिरफ्तार करके। किसके बाद? जब सिक्योरिटी फोर्सेस, सुरक्षा बलों के सामने कोई भी हिंड्रेंस, कोई भी बाधा, कोई भी सेटबैक आता है उसके बाद। ऐसा करने के द्वारा लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी जो हैं, जो भी कानून बनाने वाली एजेंसीज हैं, वो क्या करती हैं, केवल एंड अप का मतलब है रिजल्ट ये निकलता है, रिजल्ट ये निकलता है कि वो ग्रिस्ट ऐड करते हैं। ग्रिस्ट का मतलब क्या है, किसी भी दावे को सपोर्ट करना, किसी भी आर्ग्यूमेंट को सपोर्ट करने वाला पॉइंट। तो यहां पे ये सपोर्ट करते हैं किस चीज को, माओइस्ट प्रोपेगेंडा को। माओइस्ट प्रोपेगेंडा, प्रोपेगेंडा प्रचार प्रसार को बोलते हैं। माओवादी जो एक प्रोपेगेंडा लेकर चलते हैं, एक प्रचार करते रहते हैं, उस चीज को सपोर्ट करता है। ये चीज क्या है, ये माओइस्ट प्रोपेगेंडा जो है ये एम्फेसाइज करता है, जोर देता है किस चीज पर, that these are just characteristics, कि ये जो हैं ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ये विशेषता है किसकी, रिप्रेसिव स्टेट की। रिप्रेसिव का मतलब ऑपरेसिव, कि उस सरकार की जो दमनकारी सरकार है, अत्याचारी सरकार है, that is beyond reform. और ये वो सरकार है जो कि रिफॉर्म इसका हो ही नहीं सकता, सुधार से परे है। रिफॉर्म का सुधार, बियॉन्ड का मतलब परे, तो सुधार इसमें नहीं हो सकता, इनकरिजिबल है। अगर आप इसको वैसे करें एक ही शब्द में तो इनकरिजिबल कह सकते हैं, इनमें सुधार नहीं किया जा सकता। फिर समझ लीजिए, आप ट्राइबल पीपल को टाइपकास्ट करते हैं, असहमति और डिसअफेक्शन को इंसर्जेंसी के साथ मिक्स कर देते हैं, संदिग्ध एक रास्ता अपनाते हैं कैसा कि मास इनकार्सरेशन करते हैं, किसके बाद, जब सिक्योरिटी फोर्सेस के सामने रुकावट पैदा होती है तब। तो ऐसा करके आप लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी जो है ना, वो केवल उस दावे को सपोर्ट करती है, उस तर्क को सपोर्ट करती है जो माओइस्ट प्रोपेगेंडा है। ये प्रोपेगेंडा है क्या? ये प्रोपेगेंडा जोर देता है इस बात पर कि ये जो सब चीज़ें हैं, जनसमूह की गिरफ्तारियां या फिर हम लोगों को एक ही तरीके से डील करते हैं कि सारा जो एक दोष है हम पर ही मढ़ती रहती है सरकार, ये सब विशेषताएं हैं किसकी, एक दमनकारी सरकार की, और ये सरकार सुधर नहीं सकती, ये इनका कहना है। और आप ये सब करके इसी चीज़ को एक सपोर्ट करते हो, ये सही ठहराने का काम करते हो। Besides purposive socio economic action, purposive मतलब पर्पज के साथ, विद पर्पज, सोशियो इकोनॉमिक का मतलब सामाजिक आर्थिक, एक्शन कार्यवाही, बिसाइड्स का मतलब होता है के अलावा, प्रेपोजिशन है, इसका मतलब है के अतिरिक्त। तो पर्पजिव सोशियो इकोनॉमिक एक्शन जो है मतलब सामाजिक आर्थिक जो कार्यवाही है, उसके अतिरिक्त लॉ एनफोर्समेंट जो है मस्ट रीइंफोर्स, रीइंफोर्स का मतलब होता है सपोर्ट करना, मजबूती देना, सहारा देना, ठीक है।
तो इस चीज़ के अलावा कि भी पर्पजफुल तरीके से सोशियो इकोनॉमिक एक्शन आप लें, इसके अलावा लॉ एनफोर्समेंट जो है, जो भी कानून बनाने वाली एजेंसीज हैं, उनको ज़रूर से उन स्टेप्स को मजबूती देनी चाहिए, उन कदमों को सपोर्ट करना चाहिए जो संबंधित है किससे, प्रोसीजरल लॉ से। प्रोसीजरल लॉ का मतलब वो कानून जो कि प्रोसीजर से संबंधित है, जो तौर तरीकों से संबंधित है, उस कानून को सपोर्ट करना चाहिए। किस लिए? ताकि जो माओइस्ट क्रिटिक है, क्रिटिक का मतलब है असेसमेंट, ये क्रिटिक जो है इसका मतलब है असेसमेंट, मूल्यांकन कह दीजिए, अप्रेजल कह सकते हो, लिख लेना इसको, बहुत इंपॉर्टेंट है, अप्रेजल कह सकते हो। तो जो माओवादियों का जो एक भारतीय सरकार को लेकर मूल्यांकन है उसको डिस्प्रूव करें। डिस्प्रूव करने का मतलब है कि उसको ये ठहराएँ कि गलत है, ऐसा करने के लिए जरूरी है। And to retain legitimacy, legitimacy वैधता, लीगैलिटी है ना, रिटेन बनाए रखना, मेंटेन करना, अमंग ट्राइबल सिटीजन्स, जो भी आदिवासी नागरिक हैं उनके बीच लेजिटिमेसी को बरकरार रखें। तो इसके अलावा कि ठीक है आप सोशियो इकोनॉमिक एक्शन लेंगे, सामाजिक आर्थिक कार्यवाही करेंगे, उसके अलावा लॉ एनफोर्समेंट जो है उसको क्या करना चाहिए, उन स्टेप्स को रीइंफोर्स करना चाहिए, उन कदमों को मजबूती देनी चाहिए जो संबंधित है प्रोसीजरल लॉ से। किस लिए? ताकि जो माओवादियों का मूल्यांकन है भारत सरकार को लेकर उसको डिस्प्रूव किया जा सके और क्या कर सकें, जो आदिवासी जनसंख्या है, आदिवासी नागरिक हैं, उनके बीच में लेजिटिमेसी को रिटेन कर सके, बनाए रख सकें। तो ये था आज के सेशन में। इसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, Ashish Classes नाम टेलीग्राम चैनल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, सीधा सर्च करेंगे तो भी मिल जाएगा। उसमें वो कैप दे रखी होती है, वो सब पढ़कर उसके बाद ये सेशन देखा करें, बहुत अच्छा लगेगा, बहुत अच्छे समझ में आएगा। Ashish Classes एप्लीकेशन पर काफ़ी सारे पेड कोर्सेज हैं, वो भी आप ज़रूर से विजिट करें, काफ़ी फ्रूटफुल हैं, आपका स्कोर बढ़ा सकते हैं एग्जाम में। मिलते हैं अब कल ठीक शाम पाँच बजे, तब तक के लिए नमस्कार, thank you very much.